नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बहुत ही खास वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाले हैं अलसी के फ़ायदे। तो सबसे पहला मेरा आपसे क्वेश्चन है कि अलसी क्या अमृत समान होती है? आप कमेंट बॉक्स में यस और नो के आंसर दीजिए। यदि आपका जवाब हाँ में है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अलसी में छुपा हुआ है आपकी इन समस्याओं का समाधान। जी हाँ, अलसी के छोटे-छोटे बीजों में आपकी सेहत के बड़े-बड़े राज छुपे हुए होते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, तभी आप जान पाएंगे कि इस अलसी के बीजों के फ़ायदे क्या होते हैं। तो सबसे पहला है, भूरे काले रंग के ये छोटे-छोटे बीज हृदय रोगों में आपकी रक्षा करते हैं। इसमें उपस्थित घुलनशील फाइबर्स प्राकृतिक रूप से आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने का काम करता है। इससे हृदय की धमनियों में जमा कोलेस्ट्रॉल घटने लगता है और रक्त प्रवाह बेहतर होता है। नतीजा क्या होता है कि हार्ट अटैक की जो संभावना होती है वो नहीं के बराबर हो जाती है। दूसरा है, अलसी में ओमेगा तीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो रक्त का थक्का बनने या उसे जमने से रोकता है, क्योंकि रक्त का थक्का बनने से रक्त के प्रवाह में बाधा आती है और अटैक की संभावना बनती है। अलसी इस संभावना को समाप्त करता है। तीसरा फायदा है, यह शरीर के अतिरिक्त वसा को भी कम करता है, जिससे आपका वजन कम होने में सहायता मिलती है। यह रक्त में मौजूद कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी सहायक होता है। चौथा फायदा है, अलसी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और फाइटोकेमिकल्स बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करता है, जिससे त्वचा पर झुर्रियाँ नहीं होती हैं और कसा बना रहता है। इससे त्वचा स्वस्थ व चमकदार बनती है। अगले फायदे की बात करते हैं, अलसी में अल्फा लाइनॉक्स एसिड पाया जाता है, जो अर्थराइटिस, अस्थमा, डायबिटीज और कैंसर से लड़ने में मदद करता है। खास तौर से कोलोन कैंसर से लड़ने में यह सहायक होता है। छठवां फायदा होता है, सीमित मात्रा में अलसी का सेवन खून में शर्करा के स्तर को यानी कि शुगर के स्तर को नियंत्रित करता है। इससे शरीर के आंतरिक भाग स्वस्थ रहते हैं और बेहतर कार्य करते हैं। सातवां फायदा है, इसमें यानी कि अलसी यानी कि फ्लैक्सीड में उपस्थित लाइगन नामक तत्व आंतों को आंतों में सक्रिय होकर के ऐसे तत्व का निर्माण करता है जो फीमेल हार्मोन के संतुलन को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आठवां फायदा है, अलसी के तेल की मालिश से शरीर के अंग स्वस्थ होते हैं और बेहतर तरीके से कार्य करते हैं। इस तेल की मसाज से चेहरे की त्वचा कांति में हो जाती है। नौवें फायदे की बात करते हैं, शाकाहारी लोगों के लिए अलसी ओमेगा थ्री का बेहतर बेहतर विकल्प है, क्योंकि अब तक मछली को ओमेगा थ्री का अच्छा स्रोत माना जाता था, जिसका सेवन नॉन वेजिटेरियन लोग ही कर पाते थे।
दसवां फ़ायदा, प्रतिदिन सुबह शाम एक चम्मच अलसी का सेवन आपको पूरी तरह से स्वस्थ बनाए रखने में सहायक होता है। मैं रिपीट कर देता हूँ, प्रतिदिन सुबह शाम एक चम्मच अलसी का सेवन आपको पूरी तरह से स्वस्थ बनाए रखने में सहायक होता है। इसे पीसकर पानी के साथ भी लिया जा सकता है। अलसी को नियमित दिनचर्या में शामिल कर आप कई तरह की बीमारियों से अपनी रक्षा कर सकते हैं। साथ ही आपको डॉक्टर के पास जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, आपको फ्लैक्स सीड के फ़ायदे हमने बताए इस वीडियो के अंदर। आपको कितना वीडियो अच्छा लगा कमेंट करके बताइए। कोई दुविधा है तो कमेंट करके पूछ पूछ सकते हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए, जिससे कि आपके इस वीडियो की जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो दूसरे लोगों तक भी पहुँचें। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपके पास हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। धन्यवाद।